कक्षा 11 के सभी विद्यार्थियों, आपकी जो एग्जाम है वो सुबह है, 19 march का आपका पेपर है, ठीक है। मैं लगातार आपकी कोई कसर नहीं रखी है। आइए, ये आपका अंतिम मॉडल पेपर मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। कहने का मॉडल पेपर है लेकिन है बड़ा ही दमदार, क्योंकि यहाँ पर देखिए कोई भी जानकारी जब मैं बताता हूँ ना आपको, तो उससे पहले मैं खुद रिसर्च करता हूँ। तो मैंने पाया कि ये आपको बताने लायक है। हाँ, इसमें से बहुत से सारे क्वेश्चन आपको एग्जिट हुबहू आज के पेपर में देखने को मिलेंगे। तो चलिए महत्वपूर्ण मॉडल पेपर से संग्रहित क्वेश्चन को हम अच्छे से सॉल्व कर लेते हैं। विराट के प्रति जिज्ञासा की भावना मिलती है छायावाद में। कविता आओ मिलकर बचाए में चिंता व्यक्त की गई है आदिवासी समाज की। भारतेंदु काल के नाटककार हैं शंभुनाथ सिंह। कुएं की खुदाई इस औजार से की जाती है, बंसोली से। पत्रकारिता लोकतंत्र का स्तंभ है चौथा। निम्नलिखित में से विज्ञान संबंधी तकनीकी शब्द कौन सा है? नाभिक। देखो कबीर ने जो बताया ना भगवान को, और भगवान को बताया है उसकी एक सत्ता बताई है, यानी कि भगवान क्या है, एक ही रूप का है, निराकार, ये कहा है इसने। कबीर काव्य में साधुक्कड़ी भाषा का प्रयोग कबीरदास जी ने ही किया है। मियाँ चारपाई पर बैठे बैठे क्या कर रहे थे? बीड़ी का मजा ले रहे थे। लेखक कुमार गंधर्व के अनुसार लता ने करुण रस के साथ अपेक्षाकृत उतना ही न्याय नहीं किया। डायरी नितांत व्यक्तिगत रचना है। काव्य का जो सौंदर्य है बढ़ाने वाला धर्म अलंकार कहलाता है। इतना ठीक है भैया, छठा तक। चलिए आगे बढ़ते हैं। बढ़िया से मैंने देखी, मैंने शुरुआत में कहा है मैं जो भी चीज़ें बताऊंगा आपको बड़ी रिसर्च और गहराई के बाद ही बताऊंगा, क्योंकि हमारे बच्चों का समय मैं बर्बाद नहीं करना चाहता, है ना। ठीक है, हर जिले में अलग अलग प्रश्न पत्र आ रहे हैं और मैं डंके की चोट पर कह दूं, मेरे द्वारा जो प्रश्न पत्र आपको बताए जा रहे हैं ना, ये चार हैं। इससे पहले मैं तीन मॉडल पेपर और आपको बता चुका हूँ, नहीं देखा है तो एक लॉन्ग वीडियो बना दिया मैंने, लॉन्ग वीडियो में सब कुछ मिल जाएगा आपको, है ना, उसमें देखना जरूर है ना भैया। नहीं मिल रहा है तो आपको पेपर सबसे खतरनाक, सबसे खतरनाक अवतार सिंह संधू पास, गलता लोहा शेखर जोशी, आलो आधरी का जाएगा आपका बेबी हलदार, स्वालेखन, स्वालेखन का चौथे का जाएगा डायरी, रश्मि रथी पांचवे का आपका मिलान करना रामधारी सिंह दिनकर से, तो तो का जाएगा निपात शब्द भाव पल्लवन, इसका आपका हो जाएगा भाव विस्तार। ठीक है, रीति काल को अन्य नाम दिया गया, कौन सा नाम दिया गया? तो श्रृंगार काल के नाम से इसको जाना जाता है। नेहरू जी के सवालों का जवाब किस व्यक्ति ने दिया था? हट्टा कट्टा कोई जाट था, उसने दिया था। धरातल पर बहने वाले पानी को हम कहते हैं पालर पानी। पटकथा की मूल इकाई क्या है? दृश्य है। काव्य के कितने भेद हैं? तो के लिए संपर्क भाषा शब्द का प्रयोग होता है। इतना हो गया ये।
बढ़िया से कंप्लीट करना है। हमारा उद्देश्य यही है कि आप अच्छे अंक प्राप्त करें। तो प्रश्न छठा पढ़ते हैं, प्रगतिवाद के दो कवि और उनकी एक एक रचना है। देखिए, नागार्जुन, युगधारा, सतरंगे पंखों वाली प्यासी पथराई आंखें। ठीक है, तो ये सतरंगे पंखों वाली दूसरी रचना होगा, तीसरी है प्यासी पथराई आंखें। केदारनाथ अग्रवाल, युग की गंगा, ठीक है, और फूल नहीं रंग बोलते हैं। हो गया इतना। चलिए अगला देखते हैं, भारतेंदु युग के दो लेखकों के नाम लिखिए। तो प्रताप नारायण मिश्र और चौधरी बद्री नारायण प्रेमधन। अगला है, कबीर ने अपने को दीवाना क्यों कहा है? देखिए यहाँ पे दीवाना का अर्थ है पागल, ठीक है, इसी के प्रेम में डूबा हुआ व्यक्ति दीवाना कहलाता है। कबीर भी प्रभु की भक्ति में लीन है, जबकि संसार बहा आडंबरों में उलझकर ईश्वर की खोज कर रहा है। इसलिए कबीर ने कहा है कि उन्हें स्वयं को दीवाना कहा है। चलिए अगला देखते हैं, मीरा जगत को देखकर क्यों रोती है? ठीक है, मीरा कृष्ण के प्रति अनन्य की भक्ति जो है अनन्य है, वहां पूर्ण समर्पण के भाव के साथ अपने आराध्य को अपना पति मानकर उन पर अपना सर्वस्व न्यौछावर कर देती है, जबकि सांसारिक लोग निजी स्वार्थ के चलते उनकी आलोचना करते हैं, उन्हें उलाहने देते हैं और उन पर तीखे प्रहार करते हैं, यहाँ तक कि उन्हें विषपान करने के लिए भी विवश कर दिया जाता है। इसलिए मीरा जगत को देखकर रोती है। बढ़िया से, शांति से और धीर से आप तो बढ़िया से कवर करिए, मैं अब सारी चीजें आपको प्रोवाइड करा रहा हूं। द्विवेदी युग, द्विवेदी युग, द्विवेदी युग की गद्य की कुछ विशेषताएं आपको देनी है, ठीक है। चलिए तो इसको समझते हैं आगे को। देशभक्ति, सबसे पहले ये देशभक्ति, इस युग के काव्य में देश की भक्ति के ऊपर से कविताएं लिखी गई। मानव प्रेम, मानव प्रेम द्विवेदी युगीन कविताओं में मानवता के प्रति प्रेम की भावना देखने को, भावना विशेष देखने को मिलती है, तो ये आप लिख सकते हैं। तीसरा जो है, देखिए दो पूछे पूछता है, दो नंबर में आता है, तीन नंबर तक आपसे कभी कभी पूछ लेता है ना। तो अंधविश्वासों तथा रूढ़ियों का विरोध, इस काल की कविताओं में सामाजिक अंधविश्वासों तथा रूढ़ियों का विरोध किया गया है। प्राकृतिक चित्रण, द्विवेदी युग की कविताओं में प्रकृति का स्वतंत्र चित्रण देखने को मनोहारी चित्रण मिलता है और वर्णन प्रधान कविता है, तो ये आपका लिख सकते हैं। अच्छा, अब अगला है निबंध को गद्य की कसौटी क्यों कहा गया है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न और आता है। देखिए।
इसका, इस कथन का तात्पर्य है कि पद्य की तुलना में गद्य की जो रचना है उनको संपन्न करना कठिन काम है। क्या कह रहा है कि इस कथन का तात्पर्य है कि पद्य की तुलना में गद्य की रचना को संपन्न करना कठिन कार्य है। क्यों है? क्योंकि यदि आप कविता वाली चीज देखोगे ना तो उसमें चार पंक्ति में से एक पंक्ति भी सही हो जाए है ना तो कवि की प्रसन्नता लोग करने लगते हैं। लेकिन ऐसा जब लेखक लिखता है ना तो ऐसा नहीं होता है। तो ये यही बात बोल रहा है कि क्योंकि अगर आठ पंक्तियों वाली कविता में यदि एक भी पंक्ति भावपूर्ण लिखी जाती है तो कवि प्रसन्नता का भागी हो जाता है। परंतु गद्य में ऐसा, परंतु गद्य के संदर्भ में ऐसा नहीं देखा जाता है। गद्यकार को एक एक वाक्य सुव्यवस्थित एवं सोच विचार कर लिखना होता है, उसी स्थिति में ही गद्यकार की प्रशंसा के योग्य होता है। गद्य में निबंध लेखन बहुत ही कठिन कार्य है। निबंध को स्वरुचिपूर्ण, आकर्षक एवं व्यवस्थित होना चाहिए, इसलिए निबंध को गद्य की कसौटी कहा गया है। तो यहाँ से आप बढ़िया से स्क्रीनशॉट ले लो, जितना हो सकता है मैंने समझाने का प्रयास किया है ताकि आप याद भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, इतना कठिन प्रश्न भी नहीं। अगला है, शिव शंभू की दो गायों की कहानी के माध्यम से लेखक क्या कहना चाहता है। तो यहाँ से आप इसको कंप्लीट कर लेना। इसके बाद ये तो क्वेश्चन आंसर है, इनको एक एक बार पढ़ोगे ना जिसमें याद हो जाएगी। आगे बढ़ते हैं और यहाँ से हो गया इतना, ये क्वेश्चन नंबर दस है, हो गया। चलिए यहाँ पर पूछा है कि लिए कितने प्रकार की होती है, तो ये देख लीजिए, लिए विलंबित ले, मध्य ले और द्रुत ले। द्रुत ले का मतलब सबसे जल्दी, तीव्र, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह को आप ध्यान से देखिएगा, इंटरनेट पत्रकारिता में दुनिया का को किस प्रकार, ठीक है, समेत लिया है, यहां से देखिए ये। और पटकथा लिखते समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। जैसे पांच पॉइंट बच्चों ने लिख दिए, दो से तीन पॉइंट आप कर लो जिसमें काम हो जाएगा। देखिए ये प्रश्न तो आपको पता ही है, टेंथ में भी आता है, नाइन्थ में आता है, ट्वेल्थ, सबको ये पता है ना। तो महाकाव्य और खंडकाव्य में अंतर, यहाँ से स्क्रीनशॉट ले लो। आप क्या पढ़ाऊं इसको तो हर बच्चा बच्चा जानता है महाकाव्य और खंडकाव्य का अंतर को तो, ठीक है। ये हो गया इतना।
मुक्तक छंद, यहाँ एक विषम छंद है। छंद मात्राओं का वर्णों का प्रतिबंध नहीं होता। इसमें नाद तथा ताल के आधार पर पंक्ति के लय का विधान कर गतिशील बनाने का अनुग्रह किया जाता है, यही मुक्तक छंद कहलाता है। तो इसको देखिए, ये उदाहरण बहुत ही अच्छा रहेगा इसमें कि कोई दीवाना कहता है कोई पागल समझता है। तो इस तरह से आप इसको कंप्लीट कर लेना, पढ़ो इसमें, है ना, समझ में आ गया। ये मुक्तक छंद है। और लक्षणा शब्द शक्ति की परिभाषा, शब्द के मुख्य अर्थ में बाधा होने पर उसके सहयोग से रूढ़ी।